अस्सलामुअलैकुम इंतहाई प्यारे बच्चों, इस लेक्चर के अंदर मैं आपको फ़र्स्ट ईयर की जो नई बुक है chemistry की, उसके चैप्टर नंबर टू के MCQs कराऊंगा बुक के। तो पहले MCQs को देखते हैं। पहला MCQs लिखा हुआ है, Bohr theory is not applicable to which of the following species. Species का मतलब chemistry में सिंपल केमिकल्स हैं। तो वो कह रहे हैं कि बोहर थ्योरी जो है वो कौन से केमिकल पर एप्लीकेबल नहीं है, यानी बोहर थ्योरी को हम इनमें से कौन सा केमिकल है जिस पर इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो बोहर थ्योरी की एक लिमिटेशन है, मैं पहले आपको उसको बता दूं ज़रा जल्दी से। देखें, बोहर थ्योरी की लिमिटेशन ये है कि बोहर थ्योरी हमेशा अच्छा काम जब करती है जब किसी भी स्पीशी के अंदर, तो मैं लिख रहा हूँ क्वेश्चन नंबर वन का डेटा कि Bohr's theory is applicable to only those species, Bohr's theory सिर्फ एप्लीकेबल है उन स्पीशीज़ पर which have only one electron, जिनके पास सिर्फ कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, एक इलेक्ट्रॉन होता है। तो हर वो स्पीशीज जिसके पास सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन है उस पर बोहर थ्योरी अप्लाई हो सकती है। इसके अलावा अगर उसके पास एक से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स हैं तो उस पर बोहर थ्योरी अप्लाई नहीं हो सकती। फॉर एग्जांपल अब देखें, सबसे पहला ऑप्शन आपको जो गिवन है वो क्या है, देखें एच। तो अगर मैं हाइड्रोजन की बात करूं तो हाइड्रोजन का जो एटॉमिक नंबर है वो वन होता है। इस वन का मतलब हाइड्रोजन के पास जो नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन्स हैं वो कितने होंगे, वन। तो क्योंकि एच के पास सिर्फ एक ही इलेक्ट्रॉन है तो हाँ एच पर बोहर थ्योरी अप्लाई हो सकती है, एप्लीकेबल है। हमें ये बताना है कि किस पर एप्लीकेबल नहीं है। तो सेकंड ऑप्शन को देखिए, सेकंड ऑप्शन लिखा हुआ है H E positive one, H E positive one, helium positive one. तो हीलियम का एटॉमिक नंबर होता है दो। इसका मतलब ये हुआ कि हीलियम के पास जो नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो कितने होते हैं, दो। लेकिन क्योंकि हीलियम पर पॉजिटिव वन है और इस पॉजिटिव वन का मतलब ये है कि एक इलेक्ट्रॉन लॉस कर दिया, तो जब एक इलेक्ट्रॉन लॉस कर दिया तो देखें दो में से बचे कितने, एक। तो जहाँ दो इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए थे उसकी जगह कितने होंगे, एक। हाँ, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन है इसलिए हाँ हीलियम पॉजिटिव वन पर बोहर थ्योरी एप्लीकेबल है। अगला ऑप्शन देखते हैं, एच पॉजिटिव। तो ज़रा एच पॉजिटिव को देखें, आपको पता है हाइड्रोजन का जो एटॉमिक नंबर होता है वो कितना होता है, वन। इसका मतलब हाइड्रोजन के पास नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने होते हैं, एक। लेकिन इस पर पॉजिटिव वन है। इस पॉजिटिव वन का मतलब एक इलेक्ट्रॉन लॉस कर दिया, तो इस बेचारे के पास एक ही इलेक्ट्रॉन था, जब वो भी ये लॉस कर देगा तो कितने इलेक्ट्रॉन्स बचेंगे, ज़ीरो। और जब इलेक्ट्रॉन है ही नहीं तो बोहर थ्योरी अप्लाई कैसे होगी? इसका मतलब इस पर बोहर थ्योरी अप्लाई नहीं हो सकती।
आखिरी ऑप्शन देखते हैं क्या है। आखिरी ऑप्शन लिखा हुआ है एल आई पॉजिटिव टू, तो एल आई पॉजिटिव टू को भी देख लेते हैं। भाई लिथियम का एटॉमिक नंबर होता है थ्री, इसका मतलब ये हुआ कि लिथियम के पास नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने होंगे, थ्री, लेकिन क्योंकि इस पर पॉजिटिव टू है इसका मतलब इसने कितने इलेक्ट्रॉन्स लॉस कर दिए, दो। तो जब तीन में से दो इलेक्ट्रॉन्स ने लॉस कर दिए तो बचे कितने, एक। हाँ, बोहर्स थ्योरी अप्लाई हो सकती है। सो बोहर्स थ्योरी हर उस चीज़ पर अप्लाई हो सकती है जिनके पास सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन हो। तो एक इलेक्ट्रॉन से कम होगा यानी ज़ीरो इलेक्ट्रॉन्स होंगे जब भी अप्लाई नहीं होगी, एक से ज़्यादा होंगे जब भी अप्लाई नहीं होगी। अगला केस देखें, इसका मतलब अब ज़रा MCQs को मैं एक दफ़ा दोबारा पढ़ता हूँ। वो आपसे कह रहा है Bohr's theory is not applicable to which of the following, not applicable. So भाई एच पर अप्लाई नहीं हो सकती, एच पॉजिटिव पर। फिर वो आपसे कह रहा है nitrogen has electronic configuration is one s two, two s two, two p x one, two p y one, two p z one and not is one s two, two s two, two p x two, two p y. वो ये कह रहे हैं कि भाई हम इस तरह से रखते हैं इलेक्ट्रॉन्स को, यानी अगर हमारे पास तीन इलेक्ट्रॉन्स हैं तो एक इलेक्ट्रॉन एक्स में चला गया, एक इलेक्ट्रॉन वाई में चला गया और एक इलेक्ट्रॉन जेड में चला गया। अच्छा, अब <clears throat> देखें, अगर थोड़ी सी थ्योरी मैं आपको समझाऊं तो इस बात को गौर से सुनिएगा। अगर हम पेयरिंग करते हैं, पेयर्स निकालते हैं, तो अगर एस ऑर्बिटल की बात करूं तो एस ऑर्बिटल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे, सिर्फ दो, और क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन्स हैं तो पेयर कितने निकल के आएंगे, एक ही पेयर। आपको पहले पढ़ा चुका हूँ कि एस ऑर्बिटल में सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। इसी तरह से अगर हम बात करते हैं पी ऑर्बिटल की, तो पी ऑर्बिटल में कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आते हैं, छः, तो कितने पेयर्स निकल सकते हैं, तीन पेयर्स निकल सकते हैं। तो एस ऑर्बिटल में क्योंकि एक ही पेयर है, मजीद वो ब्रेक नहीं हो सकता। पेयर का मतलब कलेक्शन ऑफ टू इलेक्ट्रॉन्स। लेकिन पी ऑर्बिटल के अंदर क्योंकि छः इलेक्ट्रॉन्स हैं, दो का एक पेयर, दो का एक पेयर, दो का एक पेयर, तो छः इलेक्ट्रॉन्स के तीन पेयर निकल सकते हैं। और इन तीन पेयर्स के जो नेम होंगे वो क्या होंगे, पी एक्स, पी वाई और पी जेड। पी एक्स का मतलब वो लेटी पोजीशन पर है, पी वाई का मतलब वो वाई एक्सिस पर है और पी जेड का मतलब वो इस तरह से तिरछा है। ठीक है, अब <clears throat> अब सुने, फॉर एग्जांपल अगर मुझे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करनी होती लाइक फिफ्टीन की, uh, यानी जेड की वैल्यू कितनी है फिफ्टीन, तो फिर हम कैसे करते हैं वन एस टू। मैंने पूरी एक वीडियो रखी है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के लिए, तो पहले आप वो देख लीजिएगा अगर आपको ये बात नहीं समझ आ रही तो। One s two, two s two, two p six कितने हो गए भाई दस, दो और दो चार, चार और छः दस, फिर थ्री एस टू कितने हो गए बारह, और फिर थ्री पी थ्री अब हो गए पंद्रह। तो पॉली के पॉली साहब ने जो अपना प्रिंसिपल दिया था, जैसे हम ऑफबाउ प्रिंसिपल कहते हैं, उसके अकॉर्डिंगली तो हम काम ऐसे करते हैं। लेकिन एक और साइंटिस्ट आए थे जिनका नाम था हुंड्स। हुंड्स ने ये कहा कि भाई इलेक्ट्रॉन्स को आप इंडिविजुअल भी सप्लाई करेंगे, लाइक ऐसे one s two, two s two, two p six, three s two, और फिर ब्रेक करें आप इसको, ठीक है, लाइक अगर आप इसे, इसको भी हमें ब्रेक करना चाहिए, लेकिन क्योंकि यहाँ पर कंप्लीट है इसलिए मैं ब्रेक करके नहीं दिखा रहा, इसको मैं ब्रेक करके दिखा रहा हूँ। So three P X, three P Y और थ्री पी जेड। अब आपको कितने इलेक्ट्रॉन्स फिल करने? तीन। तो आप ऐसा नहीं है कि सब दो इसमें कर दें, एक इसमें कर दें और इसमें ज़ीरो कर दें, नहीं नहीं नहीं, आप हमेशा एक एक इलेक्ट्रॉन करके फिल करेंगे। तो पहले एक एक इलेक्ट्रॉन करके फिल होगा, यानी अगर आपके पास तीन इलेक्ट्रॉन्स हैं तो एक जाएगा पी एक्स में, एक जाएगा पी वाई में, एक जाएगा पी जेड में। फॉर एग्जाम्पल अगर आपके पास सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन होता तो सिर्फ पी एक्स में चला जाता, दो होते एक पी एक्स में आता, एक पी वाई में आता, तीन होते एक पी एक्स में आता, एक पी वाई में आता, एक पी जेड में आता। अगर चार होते एक एक करके P X, P Y, P Z में चला जाता, तीन पूरे हो गए, एक बचा वो पी एक्स में चला जाएगा। पाँच इलेक्ट्रॉन्स होते तो कैसे फिल करते आप? एक पी एक्स में, फिर पी वाई में, फिर पी जेड में, तीन हो गए, फिर अब एक और इलेक्ट्रॉन पी एक्स में आएगा और एक और पी वाई में आएगा तो पाँच हो गए। और अगर छः इलेक्ट्रॉन्स होंगे तो फिर पहले एक एक करके आप P X, P Y, P Z में डाल देंगे, फिर भी तीन इलेक्ट्रॉन्स बचेंगे तो फिर एक एक और पी एक्स, पी वाई और पी जेड में डाल देंगे। तो इलेक्ट्रॉन्स को एक एक करके फिल करना, ये बात बताई थी हुंड साहब ने। तो इसका करेक्ट आंसर यही हो गया, हुंड्स रूल। फिर वो आपसे कह रहा है quantum number values for three S orbitals. शायद अगर आपको याद हो, मैंने आपको क्वांटम नंबर्स थोड़े से निकालना सिखाए थे अपने लेक्चर के अंदर, जो कि मेरा लेक्चर था related to N plus L rule. तो इसका भी मैं थोड़ा सा डेटा आपको बना के दे देता हूँ समझाने के लिए। मैंने आपसे ये कहा था कि एल को हम कहते हैं एजीम्यूथल क्वांटम नंबर, और इस एल की जो रेंज होती है वो होती है ज़ीरो से लेके थ्री तक। फिर मैंने आपसे कहा था कि ज़ीरो, अगर एल की वैल्यू ज़ीरो होगी तो इसका मतलब वो कौन सा ऑर्बिटल है, एस ऑर्बिटल। अगर एल की वैल्यू वन होगी तो वो कौन सा ऑर्बिटल है, पी ऑर्बिटल। बिल्कुल इसी तरह से अगर एल की वैल्यू टू होगी तो वो कौन सा ऑर्बिटल है, वो डी ऑर्बिटल। और अगर एल की वैल्यू थ्री होगी तो वो फिर कौन सा ऑर्बिटल कहलाएगा, एफ ऑर्बिटल। तो देखें MCQs में आपसे पूछ क्या रहा है, MCQs में वो पूछ रहा है quantum number value for three S. तो थ्री एस में क्वांटम नंबर्स की क्या क्या वैल्यूज़ होंगी, तो हमें पता है भाई इसमें एन कितना होगा, थ्री, क्योंकि जो नंबर लगा होता है ऑर्बिटल के साथ उसे हम एन कहते हैं, यानी नंबर ऑफ शेल। तो तीन शेल्स हैं इसके पास। एस, एस पर देखें ज़रा, अगर एस ऑर्बिटल है तो एल की वैल्यू कितनी है, ज़ीरो, तो एल की वैल्यू कितनी हो गई, ज़ीरो। तो देख लें जिसमें एन की वैल्यू थ्री हो और एल की वैल्यू ज़ीरो, वो आंसर है। तो ऑप्शंस को देख लेते हैं, एन की वैल्यू थ्री और एल की वैल्यू ज़ीरो, इसका मतलब ये करेक्ट आंसर है। फिर वो कह रहे थे radius of first orbit, first orbit पहला ऑर्बिट। तो हमें इतनी बात पता है कि रेडियस का जो फॉर्मूला है वो क्या है, A naught into N square by Z.
हमें पता है ए नॉट की वैल्यू कांस्टेंट होती है 0.529 डिग्री एमस्ट्रॉन्ग। ये मैंने आपको सबसे पहले लेक्चर में पढ़ाया था जब मैंने रेडियस और एनर्जी के न्यूमेरिकल्स आपके लिए करवाए थे। एन क्या होगा? वन, क्योंकि वो आपसे कह रहा है फर्स्ट ऑर्बिट। देखें आपसे कह रहा है फर्स्ट ऑर्बिट है किसका? हाइड्रोजन का। और हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है? वन, तो जेड की जगह आ गया वन, तो 0.529 डिग्री एमस्ट्रॉन्ग। वन का स्क्वायर करेंगे तो वन ही आएगा, वन से डिवाइड होगा तो यही आएगा, यानी कितना आ गया आंसर 0.529। इसको हम बोहर्स रेडियस भी कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। जो पहले शेल का ऑर्बिट होता है उसका जो पहले शेल का जो रेडियस होता है उसे हम बोहर्स रेडियस भी कहते हैं। तो हमारे पास आंसर क्या हो गया? 0.529, यानी कि ये। फिर वो आपसे कह रहा है the line spectrum is use as a tool for identification of. तो लाइन स्पेक्ट्रम इस्तेमाल किया जाता है किस चीज़ की आइडेंटिफिकेशन के लिए? देखिए जिस तरह से हमारे फिंगरप्रिंट्स होते हैं ना, उन फिंगरप्रिंट्स की बेस पे हमें बता देते हैं कि भाई इंसान कौन है। <clears throat> फॉर एग्जांपल अगर मैंने किसी चीज़ पर हाथ लगाया तो मेरे फिंगरप्रिंट्स उस चीज़ के ऊपर आ जाएंगे, और अगर यही फिंगरप्रिंट्स आप नादरा को देंगे तो नादरा अपने डेटाबेस से देख के ये बता देगा कि भाई ये इंसान कौन है। वो आपका सारा डेटा दे देगा कि भाई इस पर जो हाथ लगे थे वो किस बंदे के थे। यानी किसी भी पर्सन को, किसी भी इंडिविजुअल को हम उसके फिंगरप्रिंट्स की बेस पे पहचान सकते हैं। बिल्कुल इसी तरह से अगर आपने किसी एलिमेंट को पहचानना हो तो एलिमेंट को पहचानने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं? Line spectrum. लाइन स्पेक्ट्रम एक टेक्निक है, कैसे कह लें कि एक बैंड्स ऑफ कलर है जो कि एलिमेंट्स को डिटेक्ट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अगर कोई एलिमेंट हमें पता करना हो कि भाई ये कौन सा एलिमेंट है तो फिर हम उसका लाइन स्पेक्ट्रम निकालते हैं थ्रू स्पेक्ट्रोस्कोपी। तो स्पेक्ट्रोस्कोपी एक टेक्निक होती है जिसके ज़रिए हम लाइन स्पेक्ट्रम निकलवाते हैं और लाइन स्पेक्ट्रम को हम मैच करते हैं। वो लाइन स्पेक्ट्रम जिस एलिमेंट से मैच होता है हम बोलते हैं हाँ ये एलिमेंट वो ही है। फॉर एग्जांपल मैं आपको थोड़ा सा ऐसे समझाता हूँ। फॉर एग्जांपल मेरे पास एक एलिमेंट है, मेरे पास उसकी लेबल खो गई, उसकी चिट खो गई। एक बॉक्स के अंदर मैंने एक एलिमेंट रखा हुआ था, कई एलिमेंट्स रखे हुए थे, लेकिन क्या हुआ कि वो चिट उसके ऊपर जो लगी हुई थी ना उसके नाम की, वो मुझसे मिस हो गई, मुझसे खो गई, फट गई, किसी ने फाड़ दी उसको। तो अब मुझे देखना है कि भाई वो एलिमेंट कौन सा है, क्योंकि बगैर देखे तो मैं उसे इस्तेमाल ही नहीं कर सकता। तो मेरे पास दो तरीके हैं, या तो मैं उसे फेंक के नया ले आऊँ कुछ, लेकिन सारा मटेरियल ज़ाया हो जाएगा। लेकिन अगर मेरे पास स्किल्स हैं तो मैं उसकी क्या कर लूँ, स्पेक्ट्रोस्कोपी। स्पेक्ट्रोस्कोपी में क्या करेंगे हम, उस वो जो इतना बड़ा बॉक्स होगा ना हमारे पास, उसमें थोड़ी सा थोड़ा सा केमिकल निकालेंगे और स्पेक्ट्रोमीटर में रखेंगे। स्पेक्ट्रोमीटर हमें लाइन स्पेक्ट्रम निकाल के दे देगा। अब हम इस लाइन स्पेक्ट्रम को हर किसी के स्पेक्ट्रम से मैच करेंगे कि ये सोडियम के जैसा है। जो हमारे पास लाइन स्पेक्ट्रम है ना वो ऑलरेडी हर साइंटिस्ट, सारे साइंटिस्ट जो है ना वो कैलकुलेट कर चुके हैं हर एलिमेंट के लिए। तो आप उसे मैच करेंगे, वो सोडियम से मैच हो रहा है, अच्छा नहीं हो रहा, फिर लिथियम से, पोटेशियम से, रुबिडियम से, बेरिलियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, इस तरह से एक एक करके मैच करेंगे। फॉर एग्जांपल भाई वो मैच हो गया रुबीडियम से। तो आप बोलेंगे हाँ मेरा जो एलिमेंट है वो कौन सा है, रुबीडियम। तो एलिमेंट को डिटेक्ट करने के लिए जो टेक्निक हम इस्तेमाल करते हैं वो लाइन स्पेक्ट्रम कहलाती है। एक बात यहाँ पे आपने याद रखनी है कि लाइन स्पेक्ट्रम जो है वो फिंगर प्रिंट्स का काम करता है। ये बात MCQs में आ सकती है, लाइन स्पेक्ट्रम फिंगर प्रिंट्स का काम करता है एलिमेंट्स के लिए। फिर वो आपसे कह रहा है भाई James Chadwick was awarded Nobel Prize because, तो जेम्स चैडविक को नोबेल प्राइज़ क्यों मिला? तो जेम्स चैडविक ने क्या किया था, न्यूट्रॉन को डिस्कवर किया था। तो न्यूट्रॉन को डिस्कवर करने की वजह से उन्हें क्या मिला था, नोबेल प्राइज़। तो अगर हम एमसीक्यू नंबर सिक्स को देखें तो जेम्स चैडविक एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने डिस्कवर किया था किसको, न्यूट्रॉन को। अच्छा, अब ये जो फिनोमिना इन्होंने परफॉर्म किया था, इनका जो एक्सपेरिमेंट था वो एक्सपेरिमेंट बेस करता है आर्टिफिशियल रेडियो एक्टिविटी पे। वो ये भी आपसे पूछ सकता है कि भाई किस फिनोमिना के थ्रू इन्होंने काम किया था, तो आर्टिफिशियल रेडियो एक्टिविटी के थ्रू है। एक होता है नेचुरल रेडियो एक्टिविटी जिसमें खुद ब खुद एलिमेंट में से रेडिएशंस निकल रही होती हैं, alpha beta gamma. Artificial radio activity का मतलब है कि हम जानबूझ के करवा रहे हैं। तो इन्होंने एक एलिमेंट लिया जिसका नाम था बेरिलियम। बेरिलियम का एटॉमिक नंबर फोर होता है और एटॉमिक मास जो है वो नाइन होता है। इन्होंने क्या किया, इन्होंने इसके ऊपर अल्फ़ा पार्टिकल रखा। अल्फ़ा रेज आपने सुना होगा, alpha rays, beta rays, gamma rays. Alpha rays का जो एटॉमिक नंबर होता है वो टू होता है और एटॉमिक मास कितना होता है फोर। इन्होंने क्या किया, बेरिलियम लिया और बेरिलियम के ऊपर अल्फ़ा पार्टिकल बम्बार्ड किया, यानी उसके ऊपर अल्फ़ा पार्टिकल मारा। तो यहाँ पर एक नई चीज़ बन गई जिसका एटॉमिक नंबर कितना होगा, फोर प्लस टू यानी कि सिक्स। और फिर जब हमने पीरियोडिक टेबल में देखा कि भाई कौन सी ऐसी चीज़ है जिसका एटॉमिक नंबर छः होता है, तो हमें पता लगा भाई वो तो कार्बन है। और हमें ये भी बताया कि कार्बन का मास कितना होता है, बारह। अब इन्होंने क्या देखा कि फोर प्लस टू को जब हमने ऐड किया तो सिक्स आया, लेकिन कार्बन का एटॉमिक नंबर तो सिक्स होता है लेकिन एटॉमिक मास ट्वेल्व होता है। अब इन्होंने एटॉमिक मासेस को भी ऐड करा तो नाइन और फोर को जब हम ऐड करेंगे तो थर्टीन आएगा, जबकि यहाँ पे कितना है ट्वेल्व। यानी एक ऐसी चीज़, एक ऐसी चीज़ यहाँ पर बच गई जिसका कोई चार्ज नहीं है। तो क्या फोर प्लस टू सिक्स, यहाँ पे ऑलरेडी सिक्स हो चुके हैं, इसका मतलब एटॉमिक नंबर तो हमारे पास नहीं बचा। लेकिन नाइन प्लस फोर थर्टीन, लेकिन यहाँ पर ट्वेल्व है, तो तेरह में से बारह गए तो अभी भी एक बचा हुआ है। तो एक ऐसी चीज़ डिस्कवर हो गई जिसका कोई एटॉमिक नंबर नहीं होता, जिसका कोई एटॉमिक नंबर नहीं होता, लेकिन उसका एटॉमिक मास कितना होता है भाई, वन के बराबर।
तो क्योंकि इस पर कोई एटॉमिक नंबर नहीं होता, एटॉमिक नंबर शो करता है चार्ज को, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर इस पर बेरिलियम का एटॉमिक नंबर फोर है तो ये फोर एटॉमिक नंबर ये शो कर रहा है कि भाई इसके पास चार प्रोटॉन्स हैं और चार इलेक्ट्रॉन्स हैं, यानी इसके पास फोर ही पॉजिटिव है और फोर ही नेगेटिव है। इस तरह से ये शो कर रहा है कि इसके पास छः पॉजिटिव चार्ज है और छः नेगेटिव चार्ज है। तो एटॉमिक नंबर हमें चार्ज को शो करता है। तो इसका चार्ज कितना है? ज़ीरो। इस वजह से हमने इसे नाम दे दिया न्यूट्रल पार्टिकल का, यानी कि न्यूट्रॉन। तो इस तरह से न्यूट्रॉन की डिस्कवरी हुई थी। न्यूट्रॉन एक ऐसा पार्टिकल है जिसका एटॉमिक नंबर कितना होता है? ज़ीरो, यानी उसका चार्ज कितना होता है? ज़ीरो, लेकिन उसका मास किसके बराबर होता है? वन के बराबर। तो अब MCQs में वो आपसे ये भी पूछ सकता है कि भाई जेम्स चैडविक ने किसको डिस्कवर करा? न्यूट्रॉन को, जैसे उसने पूछा। वो आपसे ये भी पूछ सकता है किस फिनोमेना के थ्रू, तो आप बोलेंगे आर्टिफिशियल रेडियो एक्टिविटी के थ्रू। किस एलिमेंट के थ्रू, तो आप बोलेंगे बेरिलियम की बम्बार्डमेंट के थ्रू। कौन सा पार्टिकल इस्तेमाल किया था? अल्फ़ा, बीटा, गामा, तो अल्फ़ा किया था। तो ये सारी बातें आपको याद होनी चाहिए। तो यहाँ मैं जल्दी से लगा देता हूँ कि भाई ही डिस्कवर्ड न्यूट्रॉन्स। फिर वो कह रहा है when four D orbital is filled the next electron enters into. वो कह रहा है कि भाई फोर डी ऑर्बिटल जब भर जाएगा तो फोर डी के बाद अगला कौन सा आएगा? नेक्स्ट इलेक्ट्रॉन एंटर्स इनटू, यानी फोर डी फिल होने के बाद जो अगला इलेक्ट्रॉन होगा वो कहाँ जाएगा। तो उसके लिए हमें ऑफबाउ प्रिंसिपल की मदद लेनी पड़ेगी। और ऑफबाउ प्रिंसिपल शायद मैंने आपके सामने पहले भी बनाया था, मैं अब भी जल्दी से बना देता हूँ उसको। तो इस तरह का चार्ट मैंने आपके लिए ऑफबाउ प्रिंसिपल के लेक्चर में बनाया था, आपको याद होगा अगर आपने वो वीडियो देखी है तो। तो अब जल्दी से देख लेते हैं फोर डी। वो आपसे ये क्या कह रहा है, देखें फोर डी के बाद अगर फोर डी भर जाएगा तो अगला इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा। तो पहले तो फोर डी को ढूंढें ज़रा जल्दी से। फोर डी कहाँ ये रहा, ये रहा फोर डी। अब फोर डी के बाद देखें हम नीचे की तरफ आते हैं तो फोर डी के बाद अगला ऑर्बिटल कौन सा है? फाइव पी। इसका मतलब हमारा आंसर क्या हो गया? फाइव पी। देखते हैं फाइव पी ऑप्शन में है या नहीं, तो हाँ बिल्कुल है, देखें फाइव पी, तो फाइव पी हमारा आंसर हो गया। फिर उसके बाद वो आपसे कह रहा है which of the following is not an isoelectronic pair. देखें आइसो का मतलब होता है सेम, अगर वो आपसे बात कर रहा है आइसो इलेक्ट्रॉनिक की तो आइसो का मतलब सेम और इलेक्ट्रॉनिक का मतलब इलेक्ट्रॉन्स, आइसो इलेक्ट्रॉनिक का मतलब सेम इलेक्ट्रॉन्स। वो आपसे ये बोल रहा है कि भाई किसके अंदर जो है वो इलेक्ट्रॉन्स सेम नहीं होंगे। देख लें दोबारा, वो आपसे कह रहा है which of the following is not an isoelectronic pair, इनमें से किसके इलेक्ट्रॉन सेम नहीं होंगे हमें ये बताना है। तो सबसे पहला वाला अगर हम देखें, सबसे पहला वाला पेयर आपको कौन सा दिया हुआ है? N A positive and N E.
तो सोडियम की अगर मैं आपसे बात करूँ तो सोडियम का एटॉमिक नंबर जो है ना, सोडियम का एटॉमिक नंबर होता है 11, लेकिन मसला ये है कि यहाँ पर पॉजिटिव है और पॉजिटिव का मतलब इसने इलेक्ट्रॉन लॉस कर दिया, यानी इलेक्ट्रॉन 11 के बजाय कितने रह गए, 10। तो एन ए पॉजिटिव के पास 10 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। इसी तरह से अगर मैं नियॉन की बात करूँ तो नियॉन के पास भी इलेक्ट्रॉन्स कितने होते हैं, 10, क्योंकि इसका एटॉमिक नंबर कितना है, 10। यानी सोडियम पॉजिटिव और नियॉन इनके इलेक्ट्रॉन्स दोनों के सेम है। तो वो तो आपसे पूछ रहा है कि किसके सेम नहीं है, देखें वो आपसे ये पूछ रहा है which of the following is not an isoelectronic. तो भाई ये तो आइसो इलेक्ट्रॉनिक है। अब बात करते हैं एन ए पॉजिटिव और मैग्नीशियम की। तो दूसरा केस हमारे पास है N A positive and M G positive two. तो N A positive, N A के पास दस से ग्यारह इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, एन ए पॉजिटिव का मतलब एक इलेक्ट्रॉन उसने लॉस कर दिया तो कितने बचे, 10। तो सोडियम के पास तो 10 इलेक्ट्रॉन्स हैं। अभी थोड़ी देर पहले बताया मैंने आपको, इसलिए मैंने दोबारा सॉल्व नहीं किया। अगर हम मैग्नीशियम की बात करें तो मैग्नीशियम का एटॉमिक नंबर होता है 12। तो मैग्नीशियम का एटॉमिक नंबर होता है 12, 12। लेकिन क्योंकि इस पर पॉजिटिव 2 है, यानी इसने कितने इलेक्ट्रॉन्स लॉस कर दिए, 2, तो 12 में से 2 निकाल दें तो कितने बचे, 10। हाँ, तो एन ए पॉजिटिव के पास भी 10 इलेक्ट्रॉन्स होंगे और एम जी प्लस टू के पास भी 10 इलेक्ट्रॉन्स होंगे, यानी ये भी एक दूसरे के आइसो इलेक्ट्रॉनिक हुए। हमें ये बताना है कि कौन आइसो इलेक्ट्रॉनिक नहीं है। तो इसी तरह से अगर मैं बात करूँ एन ए पॉजिटिव और एफ नेगेटिव की, तो हमें पता है कि भाई एन ए पॉजिटिव के पास तो 10 होंगे, वैसे 11 होते हैं लेकिन पॉजिटिव का मतलब लॉस कर दिए तो उसके पास कितने होंगे, 10। फ्लोरीन का जो एटॉमिक नंबर है भाई, फ्लोरीन का एटॉमिक नंबर होता है 9, लेकिन इस पर नेगेटिव है, नेगेटिव का मतलब इलेक्ट्रॉन गेन कर लिया, तो नाइन प्लस वन कितने हो गए, 10। तो एन ए पॉजिटिव और एफ नेगेटिव दोनों के पास दस दस इलेक्ट्रॉन्स होंगे। फिर अगर हम आखिरी ऑप्शन की बात करें तो लिखा हुआ है एन ए एंड सी ए, तो भाई सिर्फ सोडियम है तो कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे, 11। लेकिन कैल्शियम की बात करें तो कैल्शियम का एटॉमिक नंबर होता है 20, तो सोडियम के पास 11 इलेक्ट्रॉन्स और कैल्शियम के पास 20 इलेक्ट्रॉन्स, इसका मतलब ये दोनों सेम नहीं है, आइसो इलेक्ट्रॉनिक नहीं हुए। तो वो यही पूछा था is not an isoelectronic, तो हमारा ऑप्शन हो गया एन ए एन सी ए। फिर लिखा हुआ है Balmer series appear in the hydrogen spectrum if electron jumps. तो हमें पता है कि भाई जब भी बामर की बात होती है तो बामर के अंदर इलेक्ट्रॉन कहाँ पर शिफ्ट होता है, सेकंड ऑर्बिट में। ये अगर आपको याद हो तो मैंने आपको वेव नंबर का एक लेक्चर पढ़ाया था, उसमें सब मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि अगर इलेक्ट्रॉन कहीं से भी पहले ऑर्बिट में जंप कर रहा है, यानी हायर ऑर्बिट से पहले ऑर्बिट में जंप कर रहा है तो उसे लाइमन कहते हैं, हायर से दूसरे ऑर्बिट में जंप कर रहा है तो बामर, हायर से तीसरे ऑर्बिट में तो पैशन, हायर से चौथे ऑर्बिट में तो ब्रैकेट, और अगर हायर से पाँचवें में तो फंड। तो ये सारी बातें मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, इसलिए मैंने जल्दी से लगा दिया। फिर लिखा हुआ है the shape of orbital for which L equal zero. तो भाई अगर एल की वैल्यू ज़ीरो है तो एल की वैल्यू ज़ीरो का मतलब होता है एस ऑर्बिटल, और एस ऑर्बिटल का शेप कैसा होता है, स्फेरिकल। मेरी एक वीडियो थी, एक लेक्चर था जो कि शेप ऑफ ऑर्बिटल्स के नाम से, तो वहाँ पर मैंने आपको बताया था कि एस ऑर्बिटल का शेप क्या होता है, पी का क्या होता है, डी का क्या होता है और एफ का क्या होता है। तो इस चैप्टर के MCQs टेक्स्ट बुक के हमारे पास कवर हो गए। इंशाल्लाह अगले लेक्चर में मैं आपको लिक्विड के MCQs कराऊंगा।